22 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में जो हियरिंग हुई है neet 2024 कंडक्शन को लेके, उसकी पाँच से सात मिनट की एक बहुत ही डिटेल समरी ये पर्टिकुलर वीडियो है। जो जो पॉइंट्स डिस्कस हुए हैं सबके बारे में मैं बताऊंगी। कैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक पॉइंट के ऊपर nta को साफ साफ बोल दिया that you do not have a case, उसके बारे में बात करेंगे। और कैसे आज की हियरिंग के बाद re-NEET के चांसेस तो बढ़ ही गए हैं, लेकिन उससे ज़्यादा चांसेस इसके बढ़े हैं कि सारे के सारे स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो मॉडिफाई होकर रिपब्लिश हो, उसके बारे में हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं। My name is Tamanna Chaudhary, I am a physics educator for NEET UG. कोई भी बच्चा अगर यहाँ पर नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि ये जो चैनल है वो सिंगल स्टॉप सोल्यूशन है, सिर्फ और सिर्फ आपके neet प्रिपरेशन के लिए नहीं, लेकिन इस तरीके से जो neet से एसोसिएटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स और न्यूज़ है उसके लिए भी। तो देखो, ये पांच ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा डिस्कशन हुआ था, जिसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो लास्ट वाला पॉइंट है। तो ये वो पांच ऐसे पॉइंट्स हैं जो डाइवर्स हैं। जैसे कि अगर तुम लोगों ने लास्ट हियरिंग अगर सुनी हो तो उसके अंदर जो मेजर डिस्कशन चल रहा था वो लीक के ऊपर चल रहा था, लेकिन आज की जो हियरिंग है वो इसीलिए भी इतनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी क्योंकि आज की हियरिंग बड़ी डाइवर्स थी, बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल डाइवर्स चीज़ों के ऊपर डिस्कशन हो रहा था, जिनमें से ये पांच वो मेजर पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर डिस्कशन हुआ। पहला पॉइंट दोबारा से दोबारा से पहला पॉइंट वही एक ऐसा पॉइंट जो लास्ट वाली हियरिंग में भी प्रेजेंट था कि भाई आपने रजिस्ट्रेशन विंडो को दो दिन के लिए एकदम से किस तरीके से ओपन कर दिया और उन्हीं दो दिनों के अंदर बीस हजार से ज्यादा बच्चों ने रजिस्टर किया। ठीक है, तो इसके ऊपर क्वेश्चन उठाया गया क्योंकि पिटिशनर को, जो, क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट है जो लास्ट वाले हियरिंग में भी उठाया गया था। फिर nta ने इसका जवाब ये दिया था कि भाई काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनके नंबर के ऊपर ओटीपी नहीं जा रहा था, है ना, जो रजिस्टर नहीं कर पाए, उनका नेटवर्क इशू था या फिर व्हाटएवर साइट का इशू था या व्हाटएवर, लेकिन ऐसे इश्यूज हम लोगों को देखने को मिले, इसलिए हम लोगों ने जो रजिस्ट्रेशन विंडो है उसको दो दिन के लिए ओपन किया। लेकिन ये जो पॉइंट था, ये जो जवाब था nta का, वो पिटिशनर को बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री नहीं लगा, तो इसके ऊपर आज एक और बार डिस्कशन हुआ। ठीक है, दूसरी चीज़ यहाँ पर ये थी कि एनएमसी की जो गाइडलाइंस है वो साफ-साफ बोलती है कि जो neet का एग्जाम है वो एक एनुअल एग्जाम है, इसका मतलब वो साल में एक बार हो सकता है। तो एनएमसी के गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाके nta के पास किस तरीके से पावर आ गई, कहाँ से वो पावर ले आए, कैसे nta मतलब बिना पूछे काम कर रहा है कि nta ने दोबारा से neet को कंडक्ट करवा दिया ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। तीसरा मुद्दा ये उठा कि nta हमेशा कोशिश कर रहा है स्टूडेंट के हित के अगेंस्ट जाने की, या फिर मैं बोल सकती हूँ nta हमेशा कोशिश कर रहा है सच को छुपाने की। And I believe we all can agree to this. देखो, जब nta ने neet का रिजल्ट पब्लिश किया था तो उन्होंने ग्रेस मार्किंग दे दी थी, लेकिन बताया नहीं था कि ग्रेस मार्किंग मिली है।
फिर जब हम लोगों ने इस पॉइंट को इतना ज़्यादा बड़ा किया, इस डिस्कशन को हम लोगों ने ऑल ओवर द नेशन बड़ा किया, तब जाके nta ने बोला कि हाँ भाई ग्रेस मार्किंग मिली है भाई, दैट इज़ द रीज़न 718, 719 मार्क्स पॉसिबल है, ग्रेस मार्किंग मिली है और इस रीज़न से मिली है, है ना। तो धीरे धीरे nta ने अपने पत्ते खोले, वो भी तब जब हम लोगों ने nta के बिल्कुल इस तरीके से हाथ पकड़ लिए। तो इस पॉइंट के ऊपर भी डिस्कशन हुआ कि किस तरीके से जब जो nta डिसीजन ले रहा है पिछले 2 महीनों से या पिछले 3 महीनों से, तो ऐसा लग नहीं रहा है कि जब वो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में होते हैं तो वो कंसिडर भी करते हैं कि बच्चों के लिए क्या सही है, है ना, बच्चों के मेंटल पीस के लिए भी क्या सही है, बच्चों का बेनिफिट किस चीज़ में है। ऐसा लग नहीं रहा है कि nta जब भी डिसीजन लेता है वो इन सारे पॉइंट्स को कंसिडर करता है। इसके ऊपर भी काफ़ी डिस्कशन हुआ। फिर बाद में बात ये भी उठी कि भाई RENEET आपने कंडक्ट जो करवाया है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को, उसको रद्द कर दो, उसको कैंसिल कर दो। और ये किस पॉइंट के ऊपर उठा ना, क्योंकि देखो कोई सर्टेनिटी नहीं है। nta ने एकदम से एक मैजिकल नंबर दे दिया कि भाई ये 1500 ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको पेपर टाइम के ऊपर नहीं मिला, या फिर ये एक्स वाई जेड रीज़न की वजह से सफ़र किए जिसकी वजह से इनको जितना टाइम मिलना था पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए उतना टाइम इनको नहीं मिला, तो हम लोगों ने उस टाइम लॉस को कंपनसेट करने के लिए इन बच्चों को ग्रेस मार्किंग दे दी। तो यहाँ पर फिर पॉइंट यही उठा कि how are you so certain कि यही वो स्टूडेंट्स थे। आपने दो तीन दिन के, दो तीन दिन के अंदर या फिर इतने शॉर्ट फ्रेम ऑफ टाइम के अंदर आपने जितने भी सेंटर्स थे उन सारे के सारे सेंटर्स के सीसीटीवी कैमरास को इस तरीके से, इस बारीकी से आपने चेक करवा लिया कि आपने प्रिसाइजली बता दिया कि 1563 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अफेक्ट हुए हैं, है ना। तो इसी के ऊपर क्वेश्चन उठा था कि ऐसा कैसे आपने ये magical number first of all आपने कैसे दिया, दूसरा आप ऐसे सर्टन कैसे हो सकते हैं कि सिर्फ यही वो स्टूडेंट्स हैं जो अफेक्ट हुए हैं, क्योंकि मेघालय का भी एक केस है जहाँ पर मेघालय के एक सेंटर के अंदर पेपर लेट मिला बच्चों को, लेकिन बच्चों को ग्रेस मार्किंग नहीं मिली। तो इसीलिए उन्होंने बोला कि जो RENEET आपने ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को एकदम से स्पॉन्टेनियसली कंडक्ट करवाया है उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है, आप उसको बिल्कुल खारिज कर दीजिए, उस एग्जाम को आप बिल्कुल कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि एक हमें उस नंबर के ऊपर ट्रस्ट नहीं है और दूसरा हमें ये ट्रस्ट नहीं है कि इससे ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं थे जो अफेक्ट हुए हैं, ठीक है। और जो लास्ट पॉइंट है जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा डिस्कशन हुआ, जिसके, जिस पॉइंट को उठा के ही हमारी जो नेक्स्ट हियरिंग कल होने वाली है वहाँ से डिस्कशन शुरू होगा, वो है फिजिक्स के उस क्वेश्चन के ऊपर जिसके बारे में आई थिंक आप सब जानते हैं। तो फिजिक्स में एक ऐसा क्वेश्चन आया था जिसमें दो ऑप्शंस करेक्ट थे। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके का था कि आप दो स्टेटमेंट्स दी हुई थी, दोनों स्टेटमेंट्स में से आप बताओगे कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, है ना। तो अगर मानो उसके इस तरीके से चार ऑप्शंस थे तो ओल्ड एनसीईआरटी के विद रिस्पेक्ट टू मानो सेकंड ऑप्शन करेक्ट था, न्यू एनसीईआरटी के विद रिस्पेक्ट टू चौथा ऑप्शन करेक्ट था।
तो अभी यहाँ पर nta के अगेंस्ट ये बोला गया कि भाई आप अपने गाइडलाइंस में साफ-साफ लिख रहे हैं कि जो पेपर सेट होगा या फिर पेपर के जो आंसर्स दिए जाएंगे वो बेसिस, वो किसके ऊपर बेस्ड होगा, वो न्यू एनसीईआरटी के ऊपर बेस्ड होगा। तो जब वो न्यू एनसीईआरटी के ऊपर ही बेस्ड होना था तो आप फिर बाद में ये कंसिडर भी क्यों कर रहे हैं कि सेकंड ऑप्शन सही हो सकता है, क्योंकि सेकंड ऑप्शन सही था ओल्ड एनसीईआरटी की विद रिस्पेक्ट टू, ठीक है, जो 2019 से पहले जो एनसीईआरटी थी उसकी विद रिस्पेक्ट टू ये सही था। लेकिन एक बार जब एनसीईआरटी का नया एडिशन आया उसके विद रिस्पेक्ट टू तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। तो जब आप अपने गाइडलाइंस में लिख ही रहे हैं, आप अपने बुलेटिन पॉइंट्स में लिख ही रहे हैं कि भाई न्यू एनसीईआरटी को फॉलो करना है, तो ये आप फिर कंफ्यूजन क्यों फैला रहे हैं बच्चों में कि आप उनको कंसिडर करने भी क्यों दे रहे हैं कि सेकेंड ऑप्शन सही हो सकता है, है ना, और जो बिल्कुल जायज़ बात भी है, है ना। तो अ, अगर फोर्थ ऑप्शन ही करेक्ट है तो क्यों बच्चों को ग्रेस मार्किंग मिली है जिन्होंने सेकंड ऑप्शन करेक्ट किया था? क्योंकि देखो यार ये अनफेयर हो गया ना। अ, अभी ना मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, एक ऐसी स्टूडेंट है जिसके 711 मार्क्स आ रहे थे, इसके बारे में हियरिंग में भी डिस्कशन हो रहा था। तो ये, ये जो स्टूडेंट है जिसके 720 में से 711 मार्क्स आ रहे हैं, जब इसने ये वाले क्वेश्चन को देखा तो देखो जब आप क्वेश्चन, अ, सॉल्व कर रहे होते हो ना तब आप श्योर नहीं होते हो कि ये क्वेश्चन सही है कि गलत है, बट आपको एक सेंस आ जाता है। अब जब एक ऐसा एग्जाम है जो साल में एक बार हो रहा है, ऑब्वियसली बात है इस बच्चे को एक बहुत अच्छी मेडिकल सीट चाहिए थी, 4-5 मार्क्स ऊपर नीचे हो जाते तो जो रैंक है 200-300 से आराम से वेरी कर जाती या फिर इससे ज़्यादा भी। तो इस बच्ची ने सही समझा कि ये क्वेश्चन जो उसको एम्बिगुअस लग रहा था, जिसमें सर्टेनिटी नहीं थी कि क्वेश्चन सही भी है कि नहीं सही है, इस बच्चे ने सोचा कि ऐसा करते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब ये जो स्टूडेंट है इसको कोई मार्क्स नहीं मिले, ठीक है। अब मानो अगर एक ऐसा स्टूडेंट है जिसने सेकंड ऑप्शन को, अ, टिक किया था, अब उसको ग्रेस मार्किंग मिल गई। तो इस पॉइंट के ऊपर भी डिस्कशन हुआ कि यार आप ऐसे कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि, अ, अ, कि सही बात बोल रहे हो, यहाँ पर nta का कोई केस नहीं, क्योंकि N T, nta बोल रहा था कि, अ, जो बच्चे हैं ओल्ड एनसीईआरटी को फॉलो कर रहे थे, है ना, बच्चों ने अपने बड़े भाई बहनों, अ, की जो किताब थी वो उनको फॉलो कर रहे थे, बच्चे ने ओल्ड एनसीईआरटी को गलती से दुकान से खरीद लिया था, जबकि जो ओल्ड एनसीईआरटी है वो आजकल दुकानों में मिलती ही नहीं है। तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि भाई आप जो बोल रहे हैं ना उसका कोई केस नहीं है, आप जो बोल रहे हैं उसका कोई पॉइंट नहीं है। तो इसी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस हुई और यही वो फैक्टर है जिसकी वजह से अभी मुझे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है कि जो, अ, ग्रेस मार्किंग है, जिन भी बच्चों को ग्रेस मार्किंग मिली है, जिन भी बच्चों ने स-, अ, ऑप्शन नंबर 2 सिलेक्ट किया था, जिन भी बच्चों ने ये सिलेक्ट किया था that, uh, all the atoms are st-, are stable, तो ऐसा हो सकता है कि जो ग्रेस मार्किंग है वो हटा दी जाए। बाकी जो पिटिशनर थे उन्होंने बोला कि भाई देखो इसके दो सोल्यूशन हो सकते हैं, ये जो, अ, पूरा बखेड़ा है वो तो मैंने तुम्हें एक्सप्लेन कर ही दिया है, प्रॉब्लम मैंने एक्सप्लेन कर दी है। सोल्यूशन की मैं बात करूँ तो दो सोल्यूशन उन्होंने आगे रखे। उन्होंने बोला कि भाई या तो आप ग्रेस मार्किंग ऑल टुगेदर हटा दो, ठीक है, या फिर आप इस क्वेश्चन को ही खारिज कर दो और जो फाइनल मार्क्स हैं, अ, जो फाइनल स्कोर है वो 716 के बेसिस के ऊपर दो, 720 के बेसिस के ऊपर मत दो।
तो अभी फिर बाद में ये जो हियरिंग हुई है उसका यही कंक्लूजन निकला है कि भाई देखो आज कोई जजमेंट नहीं आई है कि RENEET होगा या फिर नहीं होगा। ये जो हियरिंग है कल कंटिन्यू होने वाली है और जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उन्होंने आईआईटी मद्रास की जो टीम है उनको बोल दिया है कि आप तीन फिजिक्स के एक्सपर्ट्स को अपॉइंट करेंगे और आप कल बारह बजे तक हमें बताएंगे कि आ, कौन सा ऑप्शन सही है, है ना, और आ, जो भी ऑप्शन सही है उसके बेसिस के ऊपर फिर आ, किस किस बच्चे को कितने मार्क्स मिलने चाहिए। तो दैट इज़ द रीज़न मैंने इस वीडियो की शुरुआत में भी बोला कि RENEET के जो चांसेस हैं वो तो देखो RENEET के बारे में काफ़ी बार बात हुई, जैसे जो मिस्टर हुड्डा थे उन्होंने बोला सिलेक्टेड स्टूडेंट्स के लिए आप RENEET करवा दो। उनके बाद एक और पिटिशनर आए, उन्होंने बोला कि जिन जो बच्चे क्वालिफाइड बच्चे हैं जिनके 720 में से 164 से ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं आप सिर्फ उनका RENEET कंडक्ट करवा दो। तो RENEET के ऊपर काफ़ी चर्चा हुई है। ऑल्दो पच्चीस लाख NEET एस्पिरेंट्स के लिए RENEET हो, मैं शुरू से बोल के चल रही हूँ बच्चों दैट इज़ नॉट पॉसिबल, वो नहीं होगा, मैं लिख के दे सकती हूँ, वो नहीं होने वाला, बट ऐसा हो सकता है सिलेक्टेड स्टूडेंट्स के लिए RENEET हो जाए। बाकी ये जो फिजिक्स के क्वेश्चन के ऊपर डिस्कशन हुआ है उसके बाद मुझे तो काफ़ी ज़्यादा लग रहा है कि जो ग्रेस मार्किंग है या तो उसको रिमूव कर दिया जाएगा या फिर जो रिजल्ट है वो रिपब्लिश होगा और 716 के बेसिस के ऊपर बच्चों को मार्क्स दिए जाएंगे। तो देखते हैं बच्चों कल क्या होता है। होपफुली कल हम लोगों को कुछ कंक्लूजन मिल जाए, और कल तो कंक्लूजन आना भी चाहिए क्योंकि चौबीस से काउंसलिंग शुरू है, है ना। तो let us hope for the best. तुम मुझे बताना कि तुम लोग कौन से पॉइंट से सहमत हो, आ, कौन से पॉइंट से नहीं सहमत हो, RENEET होना चाहिए, RENEET नहीं होना चाहिए, और तुम्हें कितना वैलिड लगता है ये वाला पॉइंट कि सिर्फ और सिर्फ बच्चे जो क्वालिफाई हुए हैं सिर्फ उनका RENEET ले लो, क्योंकि वो तेरह लाख से ज़्यादा बच्चे हैं। अब एक हो गया पच्चीस लाख, एक हो गया तेरह लाख, है ना, तो ऑब्वियसली बात है फ़र्क तो है ना, मतलब आधे बच्चे हो गए ना। तो ये जो आधे बच्चे हैं उनका सिर्फ और सिर्फ उनका RENEET हो, क्या तुम इस बात से सहमत हो? Let me know in the comment section. बाकी that is all everyone. Subscribe करके रखिएगा इस चैनल को ताकि इसी तरीके से NEET के जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स और न्यूज़ है आप तक पहुँच पहुँचते जाए। Thank you everyone, bye bye.